गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स हम चैप्टर नंबर सेकंड रिवाइज कर रहे थे।
वहाँ बच्चे क्यों नहीं दिख रहे?
अब हम स्टार्ट करते हैं ना। H O W how D O do Y O U C double L call T H E the F O double L O W I N G following M E M B R S members O F O Y O U R U R F A M I L Y family family मतलब परिवार। How do you call how मतलब कैसे? Do you call मतलब बुलाते हो या बोलते हो? फॉलोइंग मेंबर्स नीचे जो दे रखे ना परिवार के सदस्य, उन्हें। Your family आपके परिवार के लोगों को, जैसे आप पापा को क्या बोलते हो, पापा के पापा को क्या बोलते हो अपनी मम्मी की मम्मी को क्या बोलते हो, आपके पापा के छोटे भाई को क्या बोलते हो, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। F A T H E R S fathers F A T H E R father fathers मतलब पापा के फादर मतलब पापा। पापा के पापा को क्या आप क्या बोलते हो? जल्दी बताओ मुझे। पापा के पापा को हम क्या बोलते हैं? दादाजी दादाजी है ना? दादाजी को इंग्लिश में बोलते हैं grandfather G R A N D grand F A T H E R father है ना? आपको लिखना है ग्रैंडफादर मैं आपको क्लियर लिख देती हूँ। G R A N D grand F A T H E R father grandfather father's father है ना? क्या लिखा है मैंने? पापा के पापा को ग्रैंडफादर बोलते हैं। सेकेंड नंबर पे है F A T H E R fathers fathers मतलब पापा के। M O T H E R mother पापा की मम्मा को क्या बोलते हैं हम? दादी बोलते हैं, दादी जी। अब दादी जी को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ग्रैंड मदर क्या बोलते हैं? ग्रैंड मदर सेकेंड वाले में लिखेंगे G R A N D grand M O T H E R mother grandmother G R A N D grand M O T H E R mother grandmother next है F A T H E R S fathers fathers मतलब पापा के। Y O U N G E R younger younger मतलब छोटे भाई। B R O T H E R brother छोटे भाई। यंगर ब्रदर मतलब छोटे भाई। पापा के छोटे भाई को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं अंकल, है ना? अंकल बोलते हैं ना। U N C L E uncle. U N C L E uncle. क्या लिखेंगे? U N C L E uncle. फिर लिखा है A U N T aunt aunt मतलब चाची। A N D and and मतलब और। U N C L E S uncles uncles मतलब चाचा के। C H I L D R E N children जो अंकल के और आंटी के चिल्ड्रन हैं, बच्चे हैं, है ना? वो आपके क्या कहलाते हैं? मैंने आपको बताया था ना कि कज़िन बोलते हैं, जो हमारे चचेरे भाई, चचेरी बहन होते हैं, पापा सॉरी हाँ पापा के छोटे भाई बहन, पापा के छोटे भाई यानी कि हमारे अंकल और हमारे अंकल और आंटी के बच्चे, वो हमारे कहलाते हैं कजिन। हम क्या लिखेंगे? C O U S I N, cousin. क्या लिखेंगे? C O U S I N, cousin, है ना? कजिन लिखेंगे। क्या लिखेंगे हम? कजिन। अब हम आगे पढ़ते हैं। B E S I D E S besides, V A C A T I O N vacation. देखो बिसाइड मतलब के अलावा, वैकेशन मतलब छुट्टियाँ, छुट्टियों के अलावा, किन के अलावा? छुट्टियों के अलावा। A double L all, all मतलब सब, T H E the, F A M I L Y family, family मतलब परिवार, M E M B E R S members, members मतलब सदस्य। छुट्टियों के अलावा परिवार के सारे सदस्य M double E T meet, meet मतलब मिलते हैं। छुट्टियों के अलावा परिवार सदस्य कब मिलते हैं? सॉरी, छुट्टियों के अलावा परिवार के सदस्य कब मिलते हैं? A at at, T H E the, T I M E time, time मतलब समय, O F off, W E double D I N G weddings, weddings मतलब शादियाँ, A N D and, and मतलब और, F E S T I V E L S festivals, festival मतलब त्योहार। छुट्टियों के अलावा परिवार के सदस्य शादियों में मिलते हैं और त्योहारों पर मिलते हैं। आपने भी देखा होगा ना कि आप शादी में जाते हो तो शादी में सब लोग मिल जाते हैं, बुआ भी मिल जाती है, मौसी भी मिल जाती है, उनके बच्चे बच्चे मिल जाते हैं, दादाजी दादी जी अंकल आंट सब लोग हमें शादी में मिल जाते हैं। और त्योहारों पर भी होता है ना कि किसी के अंकल दूर है तो दीपावली पे आते हैं या किसी की बुआ राखी पे आती है, तो त्योहारों पर भी तो हम मिलते हैं हमारे फैमिली मेम्बर्स से, है ना। डब्ल्यू ई वी, वी मतलब हम, A double L all, all मतलब सब, E N J O Y enjoy, है ना, एंजॉय मतलब खुशी मनाते हैं, आनंद करते हैं, मौज मस्ती करते हैं, है ना। A N D and, and मतलब और, H A V have a, L O T lot, a lot मतलब बहुत सारा, है ना। O F off, F U N fun, fun मतलब मस्ती, T O G E T H E R together, क्या लिखा है? टुगेदर, टुगेदर मतलब साथ में, टुगेदर मीन्स क्या होता है बेटा? साथ में। W E V R E M A I N remain, I N in, T O U C A touch, W I T H with, with मतलब साथ में, ओ you are our, और मतलब हमारे, R E L A T I V S relatives मतलब रिश्तेदार, B Y by, W R I T I N G writing L E double T S letters T O to T H E M them them मतलब उन्हें। राइटिंग लेटर मतलब लेटर लिखते हैं। अब देखो हमारे परिवार के लोगों से कैसे टच में रहते हैं। हमने लेटर लिखते हैं, है ना? अभी तो कोई भी लेटर नहीं लिखता है, लेकिन पहले के लोग क्या करते थे? लेटर्स लिखते थे। अभी कोई लेटर नहीं लिखता है। अब क्या करते हैं? व्हाट्सअप पे हम मैसेज कर देते हैं, फेसबुक पे मैसेज कर देते हैं, मैसेंजर पे मैसेज कर देते हैं ना? फिर फ़ोन लगा देते हैं। डब्ल्यू ई वी वी मतलब हम A L S O also S E N D send send मतलब भेजते हैं। हम क्या भेजते हैं? E M A I L S emails T O to T H E N हम उन्हें ईमेल भी भेजते हैं, है ना, हमारे रिश्तेदारों को। अभी हम ईमेल ईमेल्स हम अभी भी भेजते हैं, पर ज़्यादातर हम क्या करते हैं कि व्हाट्सअप पर हम उनसे बात कर लेते हैं, फेसबुक मैसेंजर पर हम उनसे बात कर लेते हैं ना, और फ़ोन लगाकर हम बात कर लेते हैं, हमारे रिश्तेदार से टच में रहते हैं किसी भी तरीके से कि चलो आज इनका बर्थडे है तो हम विश कर देते हैं, या किसी की शादी की एनिवर्सरी है तो विश कर देते हैं, है ना, ऐसे हम टच में रहते हैं हमारे फैमिली वालों से। डब्ल्यू ई वी वी मतलब हम S E N D send send मतलब भेजते हैं। G R double E T I N G greetings C A R D cards greeting cards हम उन्हें ग्रीटिंग कार्ड्स भी भेजते हैं। T O to O U R our our मतलब हमारे। R E L A T I V S relatives हम हमारे रिलेटिव्स को ग्रीटिंग कार्ड्स भी भेजते हैं। देखो, अभी ग्रीटिंग कार्ड्स इतने नहीं चलते हैं, लेकिन पहले बहुत चलते थे। हम भी छोटे थे ना तो हमारे फ्रेंड्स को बर्थडे पर ग्रीटिंग कार्ड देते थे, दीपावली पर देते थे। W E V L S O also S P E K speak speak मतलब बात करते हैं। T O to T H E M them उन्हें O U O V R our हमारे T E L E P H O N telephone. हम हमारे रिश्तेदार से टेलीफोन पर बात करते हैं। डब्ल्यू ई वी हम L O V E love प्यार ओ you are our हमारे R E L A T I relatives रिश्तेदार N D and C R E care प्यार करते हैं, ध्यान रखते हैं, केयर करते हैं एफ़ आर फोर के लिए टी एच एम देम उनकी। देखो, हमारे रिश्तेदार से प्यार भी करते हैं, उनकी केयर भी करते हैं, हम छुट्टियों के अलावा उनसे शादियों में मिलते हैं, त्योहारों पर मिलते हैं और जब मिलते हैं तो हम बहुत मस्ती करते हैं, बहुत इंजॉय करते हैं और उन उन उनके संपर्क में रहने के लिए, उनके टच में रहने के लिए हम लेटर्स लिखते हैं, ईमेल भी भेजते हैं, ग्रीटिंग कार्ड्स भी भेजते हैं, टेलीफोन पर बात भी करते हैं, उनका ध्यान भी रखते हैं, उनकी केयर करते हैं। अब हम करेंगे टिक the correct option. और जॉइंट फैमिली is a family. अब देखो जॉइंट फैमिली कैसी हो गई, जिसमें मम्मी पापा दादाजी दादी जी और अंकल, आंटी उनके बच्चे हो, है ना, ज़्यादा लोग हो। स्मॉल फैमिली में सिर्फ़ चार लोग होते हैं ना, मम्मी, पापा और उनके बच्चे। और जॉइंट फैमिली में क्या होते हैं, दादाजी और दादी जी भी साथ में होते हैं। ऐसी फैमिली होती है जॉइंट फैमिली। तो जॉइंट फैमिली तो बड़ी फैमिली हो गई, क्योंकि उसमें तो देखो चार लोग तो मम्मी पापा उनके बच्चे हो गए, या फिर अंकल आंटी उनके बच्चे हुए, लेकिन दादाजी और दादी जी भी तो हो गए, तो ये तो सिक्स मेंबर्स हो गए, ये तो बड़ी फैमिली हो गई। तो हम किस पर टिक करेंगे, बिग पे, है ना। My father's younger brother is my, मेरे पापा के छोटे भाई, पापा के छोटे भाई क्या कहलाते हैं हमारे, uncle. My uncle's children are, uncle के बच्चे क्या कहलाते हैं, कजिन। बताया था ना, चचेरे भाई चचेरी बहन। निकिता's फैमिली, निकिता की फैमिली कैसी है, निकिता की फैमिली में उसकी मम्मी है, पापा है, उसका भाई और निकिता है, ये तो चार लोग ही हुए, चार लोग हुए मतलब स्मॉल फैमिली। निकिता की फैमिली है स्मॉल फैमिली, ठीक है। Write the names of the following members of your family. अब देखो आपको आपके फैमिली मेम्बर्स के नाम लिखना है ना, आपके फादर्स का नाम लिखना है, मदर्स का नाम लिखना है, ग्रैंड फादर और ग्रैंड मदर, मम्मी का, पापा का, दादाजी का और दादाजी का, ये आप खुद कंप्लीट करोगे, ठीक है। We love our and care of them, हम प्यार करते हैं और किनकी केयर करते हैं या करना किन के लिए करते हैं, रिलेटिव्स मतलब रिश्तेदार। R E L A T I V S relatives लिखना है ना। M Y my, F A T H R fathers, P R N T S parents, मेरे पापा के पेरेंट्स are my, अगर मेरे पापा के जो मम्मी पापा है वो मेरे क्या कहलाएंगे, ग्रैंड पेरेंट्स मतलब दादाजी और दादी जी। G R N D grand, P R N T S parents, grand parents. अब देखो यहाँ पर है, sorry, tick the picture to show help, आपको पिक्चर को देखना है जो आपकी हेल्प करेगा। ये कितनी बजे उठ रहा है, लेट उठ रहा है, क्रॉस, हमें जल्दी उठना चाहिए ना। यहाँ पे देखो ग्यारह बजे और उठ रहा है। ये देखो पौधों को पानी दे रहा है, हाँ देना चाहिए। और यहाँ पे क्या कर रहा है, ये खाना मांग रहा है प्लेट में, है ना। हाँ तो ये तो सही चीज़ है, इस टाइप हमें प्लेट में खाना खाना है, ढोलना नहीं है, अपनी प्लेट को साफ करना है। अब हम देखते हैं question answer. Beside vacation when do all the family members meet, छुट्टियों के अलावा परिवार के सदस्य कहाँ पर मिलते हैं, हमने क्या देखा था, देखो यहाँ पर हमने देखा था beside vacation all the family member meet to their wedding at the time of wedding and festivals, त्योहारों पर मिलते हैं और शादियों में मिलते हैं छुट्टियों के अलावा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है what do we write to remain in touch with our relatives. देखो हम हमारे रिलेटिव्स से टच में रहने के लिए क्या लिखते हैं, उन्हें क्या भेजते हैं, यहाँ लिखा है we remain in touch with our relatives by writing letters and send emails. हम उनसे टच में रहने के लिए क्या लिखते हैं, लेटर्स लिखते हैं और ईमेल भेजते हैं। पर लिखते क्या है हम, लेटर्स लिखते हैं, है ना। दोनों ही आंसर आपको अच्छे से आ गए हैं।